अब आप अपने खेट में आया जो कि मेरा खेट एक से दो किलो मेटर दूर है मैं वहां आया और मेरे खेट के पास में एक बहुत बड़ा बाग है इससे आप देख सकते हैं बहुत बड़ा है जिसमें इन यह देखिए आप देख सकते हैं छेजाद बच्चे हैं जो कि अभी 15-20 दिन की होंगे किसी ने इतनी गंदी हरकत करके इन्हें इस बाग में छोड़ गया है दो दिन से ही पड़े हुए हैं इतना गंदा काम किसी को नहीं करना चाहिए आप देख सकते हैं कि इतने विचारे मासून कैसे ले भी जान होती है तो हमें इनको रिस्पेक्ट देना बनता है और यह घर के पास रहते हैं और हमारे सुरक्षा भी करते हैं रात में चोरी हो कुछ भी हो किसी चीए एकसेफटर है जितने भी छीजा दे सब की हेल्फ करते हैं तो हम लोग इनके साथ ऐसा क्यों करते हैं तो कुछ दोध और रोटी लेगिया जो मैंने इनको खिला दिया है अब ये आराम से देख सकते हैं आप इसने अराम से बैठे हुए अभी तक ये बहुत उचलकोद कर रहे थे यह कुछ खाय पिये नहीं थे अब मैंने इनको कुछ रोटी और दोध पिला दिया है तो अब ये दोध रहे हो इनको और इमा को धोड़ रहे है अपने पता नहीं कौन इतनी बड़ी जंगल में इनको छोड़के चला गया है बाग है पूर इतनी बड़ी है इन्हीं के बीच में ये सब दो दिन से बड़े हुए थे जब मुझे पता चल्ब मैंने आया इन्हें और देखा तो मैं इनके लिए ये देखें पॉलिल्हीं में दूध और रोटी लेकिया और तोफिला दिया है तो मेरा यही निवेदा ने आप सबसे जो मेरी वीडियो देख रहा है जो छोड़के जाना चाहता हो जा सकता है लेकिन जानवरों के साथ हमें जैसे लाइक आ व्यूमन बि तो उनके साथ ऐसा करना बिल्कुल गलत है क्योंकि ये बहुत छोटे आप देख सकते हैं कैसे इतने छोटे तो हमको बिल्कुल दया आनी चाहिए थोड़ा तो दया रखना चाहिए अंदर कि किसी के साथ हम अच्छा सब भी हैब कर सकें और जिर्यों में ऐसा किया है वो बि कर दो भी हम अच्छा सबस्या है